बनाता है बहुत अच्छा, इसलिए खाने में टेस्ट लगता है, इसलिए आदमी की चॉइस ज़्यादा है,
हम्म अच्छा, इसीलिए लोग ज़्यादा खाना पसंद करते
ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, चबा खाने वाला है।
हैं। अच्छा, चबा के खाने वाले, हाँ ये तो है, चबा के खाना पड़ता है। तो चलिए बीस मिनट बाद देखिए अब इस मसाला का रंगत, प्याज पूरा गल चुका है। तो इसका रेट क्या होता है प्लेट का? हाँ
भोटी का पचास रुपया प्लेट।
अच्छा, पचास रुपया में ये mutton boti खिलाते हैं, वो भी भर पेट।
हाँ, और इतना देते हैं कि आदमी दोबारा लेगा ही नहीं, पेट भर ही जाएगा।
हाँ, पेट भर जाता है। हाँ, इसको बनने में कितना टाइम अभी लगेगा फिलहाल?
एक घंटा में पक जाएगा।
हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। तो दोस्तों एक बार फिर आपको एक बेहतरीन जगह पे लेकर आए हैं। वैसे बेहतरीन तो है लेकिन खास है। वैसे हम हैं कहाँ पे? अभी हैं झारखंड के dumka में। यहाँ से dumka टावर चौक लगभग चार किलोमीटर है। उससे पहले ये भागलपुर रोड में है ये Manoj Hotel. और यहाँ पे जो है लोग एकदम धरिया धसान की तरह भोटी और भात खाते हैं। काफ़ी मात्रा में खाने के लिए आते हैं और काफ़ी मात्रा में बनाया भी जाता है। खास करके यहाँ के bhoti bhat जो है काफ़ी फेमस है। यहाँ पे बाइक देख सकते हैं, अभी बना नहीं है, बन रहा है और ल, बाइक लगना शुरू हो गया। तो चलिए देखेंगे किस तरीके से बनता है और क्या खासियत होता है bhoti bhat में। कितना ये बनेगा आज?
चालीस किलो इसको।
चालीस किलो, चालीस के जी बनेगा। उसमें सिर्फ चौदह के जी प्याज डालते हैं।
हाँ, चौदह के जी प्याज अदरक
तो इधर देखिए इसमें तेल डाल दिए हैं पूरा, पहले डाल के रख देते हैं।
अभी डाले तुरंत।
अच्छा, कितना तेल डाले इसमें?
इसमें अभी पाँच डाले हैं और डलाएगा,
अच्छा, और डलाएगा। और प्याज गया है इसमें, और इसमें प्याज और जाएगा ना
और जाएगा प्याज, अभी और प्याज जाएगा सात किलो।
सात किलो। तो इधर मटन और भोटी आ गया इसमें, क्या
हाँ, भोटी आया होगा। बोलते हैं पहले हम लोग का सत्तर किलो अस्सी किलो मटन बनता है, मटन और भोटी मिला हुआ मिक्स।
सत्तर अस्सी किलो। हाँ
हाँ, लेकिन अभी थोड़ा दूर हो गया वहाँ से, आदमी को दिखाई नहीं देता है, प्लस इतना दूर आना भी नहीं खोजता, फैमिली वाला बैठना भी नहीं खोजता यहाँ, इसलिए।
हाँ, वैसे तो जगह काफ़ी अलग तरीके का है यहाँ पे ये।
हाँ हाँ हाँ, इसको अभी टेम्पोररी बना बनाया गया कि होटल बंद ना हो, इसीलिए।
अच्छा, ऊपर था ये होटल।
हाँ हाँ, यहाँ पर था।
अच्छा, यहाँ पे था, अब यहाँ पे पूरा होटल बना रहे हैं।
हाँ हाँ, इसको तोड़ के बना रहे हैं, बैठने का बढ़िया हो जाएगा फैमिली लोग का, फैमिली भी आता है ना।
यहाँ पे बैठने का जगह देखिए एकदम खंडहर के तरह है, लेकिन यहाँ पे जब खाने का टाइम होता है पूरा के पूरा भरा होता है। वैसे ये मसाला जो होता है इसमें क्या क्या होता है?
लहसुन का पेस्ट होता है, अद लहसुन अदरक और जीरा गोलकी का
अच्छा, सिर्फ लहसुन का पेस्ट है ये। काफ़ी अच्छा मात्रा में पूरा जो है ये, इसको क्या बोलते हैं?
गमला।
गमला। अच्छा, पूरा गमला को भर के रखे हुए मसाला से। तो इधर देखिए, इधर चावल बनाया जा रहा है और फिर से इधर प्याज काटना स्टार्ट कर दिया। उसे काट करके कुछ इसमें डाल दिया गया है और उधर खस्सी काटा जा रहा है, पीस की कटिंग किया जा रहा है। यहाँ पे जो है खस्सी को ला लिया जाता है और खुद से पीस का कटिंग करते हैं क्या।
हाँ, खुद।
तो ये प्याज अब जाएगा इसमें, तो और जाएगा, ये सारा चला गया।
हाँ, हो गया, सारा हो गया।
कोयला पे चढ़ाने से पहले इसको इसमें डाल देते हैं।
हाँ, डाल दिए।
तो ये देखिए यहाँ पे जो है सारा चीज़ कोयला पे बनता है और ये कोयला अभी लाया गया है पूरा बोरा भर के।
तो चलिए इधर भट्ठी जलाया जा रहा है, क्या इसमें कोयला डाल रहे हैं?
कोयला डाल रहे हैं,
तो इसी में बनेगा मटन।
इसमें बनेगा।
इसी के ऊपर अभी भोटी और मटन बनाया जा रहा है। तो कोयला का चूल्हा ये जल चुका है। तो चलिए ये जो है डेक, इसको डेक इधर बोला जाता है, इसको कोयले के ऊपर डाल दिया गया। इसको डेके ना बोलते हैं, हमारे इधर इसको टोपिया बोलते हैं, कहीं कहीं पे भगोना बोला जाता है।
हाँ,
तो इसमें प्याज और तेल डाल करके इस पे चढ़ा दिया गया है। अच्छा, इसमें अभी और कुछ जाएगा?
तेल जाएगा।
अच्छा, तेल और जाएगा ना अभी?
हाँ, एक तेल जाएगा।
अब फोड़न में फोड़न नहीं जाएगा, फोड़न जाता ही नहीं है।
फोरन में कुछ नहीं, बस प्याज। फोरन नहीं जाता, प्याज गला के उसके बाद नमक मसाला जाएगा, उस मटन चला जाएगा।
हाँ, अच्छा, प्याज गलने के बाद जो सारा प्रोसेस होता है मसाला का वो होगा अब। तो इधर जो है अब ये भोटी को साफ़ किया जा रहा है। वैसे यहाँ पे देखिए भोटी इस तरीके का होता है, इसके ऊपर ये लेयर होता है, इस लेयर को साफ़ कर दिया जाता है तो काफ़ी बेहतरीन लगता है ये देखने में। अच्छा, तेल जो है पूरा कार्टून भर के लाते हैं क्या?
हाँ, सनमती का।
कौन सा तेल है ये? सनमती का। अच्छा, बढ़िया होता है इधर तो ये तेल इधर बहुत चल रहा है।
हाँ, ये नंबर वन होता है यहाँ dumka का।
dumka का नंबर वन तेल होता है।
यहाँ सब चीज़ ये नंबर वन क्वालिटी के डालते हैं।
अच्छा, हर चीज़ नंबर वन।
नमक भी टाटा का जाता है।
अच्छा, अब तेल जाएगा और इसमें कितना तेल और टोटल कितना हो जाएगा?
हाँ, एक हो जाएगा और छः लीटर।
छः लीटर।
हाँ
तो चलिए ये तेल इसमें डाला जा रहा है, लगभग छः लीटर तेल इसमें डाला जाता है। चौदह के जी प्याज डाला जाता है, उसके बाद चालीस के जी के लगभग भोटी मटन बनता है।
हाँ, पहले इसको भी बीस मिनट लगभग भुना जाएगा बढ़िया से।
बीस मिनट इसको भूनिएगा, पूरा गल जाएगा, उसके बाद इसमें मसाला जाएगा।
हम बढ़िया से गलाएंगे इसको पहले। मटन मटन वटन जाएगा, मसाला जाएगा।
अच्छा, मटन भी जाएगा।
हाँ, सब एक ही बन चल जाएगा, मटन मसाला हल्दी नमक सब एक ही बन जाएगा।
अच्छा, तो इधर पीस का कटिंग शुरू हो गया क्या? किस साइज का पीस होता है ये?
ये इतना बड़ा बड़ा होता है।
इतना बड़ा। फिर इसको अभी साफ होगा ना?
हाँ, अभी साफ करेंगे, फिर अभी दो तीन बार धोना पड़ेगा।
अच्छा, दो तीन बार इसको धोते हैं। पहले क्या करते हैं, पहले इसको गर्म पानी में डालते हैं, उसके बाद ऊपर से इसका लेयर हटाते हैं, उसके बाद
हाँ। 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 इसका फिर नहीं, ठंडा पानी से धोएंगे।
फिर गर्म पानी में, अच्छा ठंडा पानी सब धोएगा।
हाँ, दो बार।
तो चलिए बीस मिनट बाद देखिए अब इस मसाला का रंगत, प्याज पूरा गल चुका है क्या?
हाँ
इसका खुशबू बढ़िया आने लगा है, देखने में बढ़िया लग रहा है। अब इसमें क्या जाएगा?
हाँ, मटन जाएगा इसमें।
मटन जा रहा है।
हाँ, इस साफ किया हुआ मटन है अच्छा से।
अच्छा, साफ करके लाते हैं वहीं से।
हाँ हाँ, साफ करके छोटा पीस करके लाते हैं।
अच्छा, छोटा पीस इसका होता है।
हाँ,
ये देखिए, ये आ गया मटन, जाना स्टार्ट हो गया है। कितना ये मटन होता है?
ये पन लगभग बारह किलो होगा।
अच्छा, बारह किलो।
हाँ, ये चार के जी मटन मटन है।
साथ में ये क्या है? अच्छा, ये भी मटन है।
हाँ हाँ, और जाएगा।
अच्छा, और जाएगा इसमें।
अच्छे मात्रा में मटन डालते हैं इसमें क्या?
हाँ,
तो ये आ गया। इसका साइज क्या होता है पीस का?
पीस छोटा साइज होता है,
अच्छा, एक प्लेट में कितना पीस डालते हैं आप?
गिन के नहीं, प्लेट में जितना अट जाए।
हाँ, एक प्लेट में जितना अट जाए वो दे देते हैं।
हाँ, ये हो, ये भोटी हो गया।
साथ में ये भोटी जा रहा है। अच्छा, तो इसका रेट क्या होता है प्लेट का?
पचास रुपया मटन का, भोटी का पचास रुपया प्लेट
हाँ, अच्छा, भोटी का पचास रुपया, mutton boti दोनों मिक्स देते हैं, पचास रुपया प्लेट, साथ में चावल
मिक्स। हाँ, मिक्स होता है। हाँ, चावल बीस रुपया प्लेट।
बीस रुपया। अच्छा, पचास रुपया में ये mutton boti खिलाते हैं प्लेट के, वही चावल जो देते हैं साथ में सत्तर रुपया में।
हाँ हाँ, और इतना देता है कि आदमी दोबारा लेगा ही नहीं, पेट भर ही जाएगा।
हाँ, पेट भर जाता है। हाँ,
चावल का क्वांटिटी ज़्यादा रहता है,
इसको बनने में कितना टाइम अभी लगेगा फिलहाल?
एक घंटा में पक जाएगा,
एक घंटा में ये पक के रेडी हो जाएगा।
रेडी हो जाएगा।
वैसे इसका पीस छोटा होता है जो कि जल्दी पक जाता होगा,
जल्दी पक जाता है, भोटी के साथ मिल जाता है।
मिल जाता है।
हाँ, एक के जी नमक जा रहा है इसमें।
अच्छा, ये एक के जी नमक, पूरा एक के जी नमक डाल दिया गया है।
हाँ
मसाला फिलहाल अभी कुछ नहीं गया है, अभी सब मसाला चला जाएगा।
हाँ, सब जाएगा अभी।
दी है ये आ गया हल्दी का पाउडर। तो ये कितना डालते हैं?
ये अढ़ाई सौ ग्राम है।
ये अढ़ाई सौ ग्राम आ गया।
ये झाल वाला मिर्चा है
तो ये झाल मिर्च तीखा के लिए। अच्छा, मसाला जो भी डालते हैं ये पैकेट का डालते हैं क्या?
तीखा के लिए। नहीं, हल्दी मिर्चा ये सब पकड़ कर डालाता है, बाकी जो मसाला रहता है वो घर अपना खुद का पिसा हुआ रहता है।
अच्छा, ये कंपनी का होता है ना, अजय का।
हाँ, अजय का है, dumka का सबसे नंबर वन ब्रांड है ये।
अच्छा, dumka का नंबर वन ब्रांड।
हाँ, यहाँ सब चीज़ नंबर वन डलता है।
अच्छा,
अजय का हल्दी भी जो डाले अजय का डाले हैं।
जो भी मसाला आप डाले हैं वो अजय का पाउडर वाला।
हाँ, सबसे अच्छा ब्रांड dumka का सबसे अच्छा माना जाता है इसको।
अच्छा, कलर बेहतरीन आ गया है इसका। वैसे कितना पुराना है ये आपका होटल?
होटल का नौ साल हो गया।
नौ साल।
हाँ
अच्छा, नौ साल से आप चला रहे हैं।
हाँ, हम चला रहे हैं और भैया भी।
अच्छा, ये होटल आप दो भाई मिलके चलाते हैं।
हाँ, ये अदरक और लहसुन और जीरा खोल के का पेस्ट जा रहा है।
अच्छा,
हाँ
वैसे मसाला का रंगत देखिए काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है, एकदम मसालेदार ये बनाते हैं क्या?
हाँ,
इधर जो खाने के लिए आते हैं किस एरिया से लोग ज़्यादा आते हैं?
इधर से बिहार, झारखंड, बंगाल, हर जगह जाता है।
अच्छा, बिहार, हाँ, बंगाल, बंगाल से भी।
हाँ, बहुत दूर से।
अच्छा, वैसे खाने का टाइम क्या होता है यहाँ पे?
अभी तो लेट हो रहा है, नहीं तो ग्यारह बजे से चार बजे तक, चार बजे पाँच बजे ख़त्म हो जाता है,
ग्यारह बजे से चार चार हाँ, ग्यारह बजे से चार पाँच बजे तक में कितना ख़त्म हो जाता है सब?
सब खत्म हो जाता है, खाली सब खाली हो जाता है बर्तन। साठ सत्तर के जी mutton boti बनता है, दस पंद्रह के जी मटन बनता है, फिर chicken बनता है पाँच छः के जी।
हम्म। अच्छा, ये कौन सा मसाला होता है इधर काफ़ी चलता है ये?
ये ये कश्मीरी मिर्च लाल रंग के लिए।
अच्छा अच्छा, ये लोकल होता है, इससे कलर बेहतरीन आ जाता है क्या?
हाँ, लोकल होता है। हाँ हाँ,
अब जो है इसमें कलर अभी से आ जाएगा, एकदम हार्ड कलर जो होता है।
हाँ
वैसे ऐसे भी कलर काफ़ी बढ़िया लग रहा था देखने में।
हाँ, इसमें और अच्छा अच्छा लगेगा।
हाँ, ये डालने के बाद तो एकदम से कलर आ जाता है,
इसमें और एक्स्ट्रा कुछ नहीं जाता, बस जो घर का पिसा हुआ जीरा गोल की उसे जाता है ना।
एक्स्ट्रा कुछ नहीं। उसे अभी से लग रहा है कि हाँ ये मटन बन के हो चुका है रेडी, मतलब कलर ऐसा आ गया है ये डालने के बाद।
हाँ, अब इसको पकना बाकी है, पकेगा तो और इसमें रंगत आ जाएगा।
हाँ
जो उसमें चर्बी मटन में जो चर्बी,
अच्छा, ये इधर फेमस बहुत ज़्यादा है, खास करके झारखंड में जो है भोटी बहुत ज़्यादा मिलता है।
हाँ हाँ, dumka में बहुत ज़्यादा फेमस है,
हाँ, dumka में मिलता है। तो किस वजह से ये फेमस है?
आदमी को उसका टेस्ट अच्छा लगता है।
टेस्ट अच्छा लगता है, इसी एरिया में ये फेमस है।
हाँ हाँ,
तो ये कैसे लाते हैं? सब चालीस पीस पचास पीस खस्सी का जो आप लाते हैं, एक दिन में मिल जाता है हर जगह?
जितना मिल जाए उस सब ले, जितना मिल जाए, हो सकता है दस भी मिले, पंद्रह भी मिले, बीस भी मिल जाता है।
तो पूरा dumka में घूरते रहते होंगे कहाँ कहाँ खस्सी कटा है वहाँ।
हाँ हाँ हाँ, वो हम लोग का लगा हुआ है, जो जो काटता है उससे बात किया हुआ है तो
हाँ, तो वो सभी लेके रखता है।
हाँ, रख देता, हम लोग जाके ले आते हैं। क्या हुआ है?
अच्छा, इस टाइप का होटल था पहले तो।
हाँ, इससे पहले तिरपाल का था।
अच्छा, इससे पहले तिरपाल का था, तो उसमें खिलाते थे।
हाँ हाँ, उसमें खिलाते, उसमें बनता था मतलब पच्चीस किलो तीस किलो।
उसमें कितना खिलाते थे? धीरे धीरे ये बढ़ते गया।
हाँ,
जब स्टार्ट किए थे तो कितना से किए थे?
एक किलो से, एक किलो आधा किलो से।
एक किलो से। अच्छा, एक घंटा तक जो है इसको चलाते रहते हैं इसी तरीके से,
हाँ, ढकते हैं, चलाते हैं।
तो वो जो होता है भोटी वो पक जाता होगा, मतलब गल जाता है या उसको चबाना पड़ता है?
हाँ, पक जाता है बढ़िया से, हल्का चबाना पड़ता है, पूरा पूरा गला देंगे फिर धीरे धीरे वो खत्म हो जाएगा, खाने में मुंह में जाएगा, गल जाएगा।
निकल हाँ, तो चबाने वाला ये मटन होता है।
हाँ हाँ हाँ, जैसे चुस्ता होता है ना, चुस्ता थोड़ा चिमड़ा टाइप का होता है, वैसे ही थोड़ा लगता है।
हम्म, हाँ, अच्छा, चुस्ता के बराबर होता है।
हाँ,
अच्छा, वो लंबा वाला चुस्ता नहीं डालते आप?
नहीं, चुस्ता को काट देते थोड़ा सा।
काट देते हैं। अच्छा, इसमें पानी भी डालते हैं?
हाँ, थोड़ा उसका झोर तो चाहिए ना भात को ही करने के लिए, हल्का, ज़्यादा नहीं,
हाँ, भात में खाने के लिए थोड़ा सा चाहिए होता है, इसलिए डालते हैं। तो ये जा रहा है, कितना लगभग पानी जाएगा?
ज़्यादा नहीं, छः मंग डाले बस।
अच्छा, छः माग यानी चार पाँच लीटर डालते हैं। तो चलिए ये देखिए चालीस मिनट बाद इसका रंगत कितना बेहतरीन आ गया है। वैसे चालीस मिनट पैंतालीस मिनट के बाद इसमें चर्बी डाला जा रहा है। जब मटन लगभग तैयार हो जाता है उसके बाद इसमें चर्बी डाल दिया जाता है। वैसे चर्बी डालने के बाद इसका रंगत देखिएगा कितना गजब का आता है, काफ़ी बेहतरीन लगेगा देखने में। अच्छा, ये बन के हो चुका है रेडी।
हाँ, कंप्लीट हो गया।
तो ये देखिए लगभग एक घंटा लगा इसको बनाने में ना। तो अच्छे तरीके से कितना देर में पक जाता है?
हाँ, एक से सवा घंटा। क्या बोले?
कितना देर में पूरा एकदम पक के रेडी हो जाता है?
डेढ़ घंटा।
डेढ़ घंटा।
हाँ,
तो चलिए ये देखिए mutton boti जो है ये बन के हो चुका है रेडी। वैसे इसका कलर देखिए कितना बेहतरीन आया है। पीस का साइज इस तरीके का होता है। और एक प्लेट में कितना पीस होता है?
ये गिनती का नहीं रहता है, बस प्लेट है आपका।
मतलब प्लेट भर के डाल दिया जाता है।
हाँ।
ये हो गया एक प्लेट
हाँ, ये चावल के साथ सत्तर रुपया, चावल के साथ।
सत्तर रुपया, चावल के साथ सत्तर रुपया।
हाँ, ये सिर्फ लीजिए पचास रुपया।
अच्छा, ये पचास रुपया, मतलब काफ़ी अच्छा मात्रा में जाता है।
हाँ। हाँ।
उसे कलर देख के यहाँ पे अगर कोई खड़ा होता है तो उसको खाने का इच्छा करने लगेगा लोग, जो लोग ये खाते हैं क्या।
<laughs> हाँ।
जैसे ही ये बना आप प्लेट लगवा लिए हैं तो कैसा लग रहा है खाने में?
अच्छा लग रहा है, बनाता है बहुत अच्छा, इसलिए खाने में टेस्ट लगता है, इसलिए आदमी चॉइस ज़्यादा है,
हम्म अच्छा, इसीलिए लोग ज़्यादा खाना पसंद करते
ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, चबा खाने वाला है।
हैं, तो चबा के खाने वाले। हाँ ये तो है, चबा के खाना पड़ता है। चलिए ये देखिए बन के हो चुका है रेडी। वैसे देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है, रंगत सही सा है, देख रहे हैं, मतलब ग्रेवी है एकदम गाढ़ा गाढ़ा, और प्याज का ग्रेवी जो है बढ़िया लग रहा है देखने में। ये देखिए जिस तरीके का मटन का ग्रेवी होता है उस तरीके का है। साथ में ये होता है भोटी का पीस, और ये आ गया चर्बी तेल जिसको हम लोग बोलते हैं। पहले दाल डालने के बाद ये गल जाता है और रोगन में बदल जाता है। साथ में ये आ गया मटन, छोटे छोटे पीस करके मटन भी इसमें डाल दिया जाता है। तो इसको लेंगे इसके ऊपर, और इसमें बहुत सारा लड़ चुस्ता ये सभी होता है, और चुस्ता को जो है ना यहाँ पे कटिंग करके डाल दिया जाता है। साथ में मिला है चटनी और प्याज। और इस एरिया का सबसे फेमस होटल है ये, और यहाँ पे लोग काफ़ी अच्छे मात्रा में खाने के लिए आते हैं। जैसे ही बनता है लोग खाने के लिए आना शुरू कर देते हैं। जैसे इधर भी खा रहे हैं, और पहले जब से बना तब से लोग यहाँ पे आ रहे हैं फटाफट खाने के लिए। तो क्या करेंगे, हम इसको टेस्ट करेंगे। इधर आ जाएगा थोड़ा सा ग्रेवी और चावल। ये देखिए, ओहो देख रहे हैं, हम्म सही है एकदम। चर्बी वाला मटन का जो स्वाद होता है वो स्वाद इसमें आपको ज़्यादा मिलेगा, एकदम खाने में सही लगेगा। और सिर्फ सत्तर रुपया में भरपेट मिल रहा है तो सही मिल रहा है। देख रहे हैं ये पाइप आ गया, भोटी वाला पाइप है। इधर ये आ जाएगा पीस। ओहो, इसको टेस्ट करते हैं। हम्म इसको खींचना पड़ रहा है, मतलब भोटी को जो है ना चबा करके खाना पड़ता है। और कुछ लोग को ये खाना पसंद नहीं होता है, कुछ लोग को बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो हम क्या करेंगे, जल्दी जल्दी इस प्लेट को ख़त्म करेंगे। उसे चबा के खाना हम लोगों का आदत नहीं है, इसलिए थोड़ा इसको खाने में दिक्कत हो रहा है। तो हम चावल ग्रेवी तब तक खाते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे जगह के साथ और अच्छे खाना के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।